त्रिपुरा में जनजाति मुद्दों के समाधान के लिए भारत सरकार इस महीने 27 तारीख तक वार्ताकार की नियुक्ति कर देगी। TipraMotha चीफ प्रद्युत देबबर्मा ने आज ट्वीट कर इसकी जानकारी दी है। उन्होंने बताया है कि आज सुबह केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने टेलीफोन पर उनके स्वास्थ्य की जानकारी ली। साथ ही उन्होंने आश्वस्त किया कि 27 मार्च तक जनजाति मुद्दों के समाधान के लिए गृह मंत्रालय वार्ताकार की नियुक्ति कर देगा। हाल ही में अगरतला में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और TipraMotha के प्रमुख के बीच जनजाति लोगों की समस्याओं के समाधान को लेकर बैठक हुई थी। इस बैठक में भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा, नेडा कन्वेनर और Assam के मुख्यमंत्री डॉक्टर हिमंत बिस्वा शर्मा, भाजपा के प्रवक्ता संबित पात्रा और महेश शर्मा भी उपस्थित थे। और यहाँ पर वार्ताकार के रूप में एके मिश्रा के नाम की सबसे ज़्यादा चर्चा है। आपको बता दें कि इसकी चर्चा हो रही है कि एके मिश्रा के नाम सामने आ सकता है वार्ताकार के लिए। हालांकि सूत्रों से मिली ये जानकारी, आपको बता दें कि विश्वस्त सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक एके मिश्रा के नाम की चर्चा है जिन्हें वार्ताकार नियुक्त किया जा सकता है। तो ये बड़ी खबर आपको बता दें, TipraMotha जो मांग करते आ रही थी उस पर आज TipraMotha के प्रमुख प्रद्युत देबबर्मा ने ये जानकारी दी है कि आज सुबह केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने उन्हें टेलीफोन किया, उनकी स्वास्थ्य की जानकारी ली और साथ ही ये बताया कि 27 मार्च तक वार्ताकार नियुक्त कर दिया जाएगा, जो TipraMotha की सबसे बड़ी मांग रही है। उस पर उन्होंने ये खबर दी है कि उन्होंने ये भी लिखा है कि आशा है गृह मंत्री ने जो वादा किया है उसे वो निभाएंगे। और ये जानकारी उन्होंने Twitter पर देते हुए लिखा है कि आज सुबह ही गृह मंत्री ने उन्हें टेलीफोन किया और बताया कि 27 तारीख तक वार्ताकार की नियुक्ति गृह मंत्रालय कर देगा। तो ये बड़ी जानकारी आपको बता दें, TipraMotha जिसकी मांग हमेशा से रही थी कि अलग तिपरा लैंड की मांग को लेकर वो चल रही थी और जिस पर बातचीत भी हुई थी और इस पर बातचीत के बाद उन्होंने बताया था कि सरकार को जनजाति लोगों के लिए किस तरह से आगे बढ़ना है, उनके हितों के लिए काम करना है, तो कम से कम एक अलग वार्ताकार की नियुक्ति की बात सामने आई थी। और अब ये जानकारी सामने आई है कि TipraMotha प्रमुख प्रद्युत देबबर्मा को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने आज सुबह ही फोन किया और फोन करके ये जानकारी दी है कि 27 मार्च तक वार्ताकार की नियुक्ति कर दी जाएगी। पिनाकी दास हमारे संवाददाता से जुड़ रहे हैं। पिनाकी, ये बड़ी खबर है त्रिपुरा के लिए, कम से कम प्रद्युत देबबर्मा की ये मांग रही है, TipraMotha की ये मांग रही थी और अब केंद्रीय गृह मंत्री ने फोन किया है और इस पर क्या और जानकारी सामने आ रही है त्रिपुरा में?
देखिए, जब केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी यहाँ आए थे और प्रद्योत किशोर से 1-to-1 meeting भी हुआ था, साथ ही साथ उनके पार्टी के जो कार्यकर्ता सीनियर लीडर्स पर्टिकुलरली उनसे बात हुआ था, तो ये सब मिला के उन्होंने एट the end जो ब्रीफिंग किए थे बीजेपी की तरफ से भी और प्रद्योत किशोर खुद भी बात की मीडिया से, तो ये पहले कहा था कि अगले 3-4 दिन में ये हो जाएगा। हालांकि इसमें टाइम लगता है और गृह मंत्री का ये जो कमिटमेंट था उसकी तरफ अभी ये बढ़ रहा है और खुद उन्होंने फोन करके प्रद्योत किशोर को ये वार्ता दी कि 27 तारीख तक हो जाएगा। तो AK Mishra का एक नाम आ रहा था यहाँ पे बार बार, तो शायद वो हो कि और हो, पर बड़ी बात ये है कि जिस कमिटमेंट की तरफ हम जा रहे हैं इससे जनजातीय लोगों को कितना डेवलपमेंट और कितना उसके ऊपर भरोसा है, ये बड़ी बात है। क्योंकि उनका इनिशियल जो डिमांड था वो अलग राज्य का, हालांकि बीजेपी पहले से ही बोल रहे थे कि अलग राज्य नहीं पर जनजाति लोगों के लिए जितना भी हो सके डेवलपमेंट वो करेंगे। और इससे पहले भी 1300 करोड़ का एक प्रोजेक्ट का ऐलान किया था केंद्रीय जो फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन, ये 1.5 साल पहले हुआ था। तो ये सब मिला के जनजाति का डेवलपमेंट हो वही बीजेपी चाहते हैं और प्रद्योत किशोर के लिए भी ये एक विन विन सिचुएशन है कि क्योंकि बीजेपी कैटेगरी के लिए बोले अलग राज्य नहीं पर जनजाति के जो डेवलपमेंट हो उसके लिए आगे बढ़ेंगे। तो इसके ऊपर और बातें रहेगा और निगोशिएशन होगा तभी जाके एक सॉलिड जो स्कीम या प्रोजेक्ट जो भी हो वो मिले और इससे प्रद्योत खुशी होना चाहिए। खुद केंद्रीय गृह मंत्री ने उनको बात की है, पर इसके लिए वेट करना पड़ेगा क्योंकि अगर आप देखें तो अगले एक साल में यहाँ पे सारे भारत के साथ यहाँ भी पार्लियामेंट इलेक्शन होने वाला है और प्रद्योत किशोर देबबर्मा जो ईस्ट अगरतला ईस्ट त्रिपुरा कॉन्स्टिट्यूंसी जो है पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूशन लोकसभा के, उसमें उनका काफी सपोर्ट है। अगर अभी जो वोट जो पैटर्न है उससे ये साबित तो होता है कि उसमें बीजेपी के लिए सबसे बड़ा कंटेंडेंट होगा प्रद्योत किशोर के पार्टी तिपरा मोथा, जिनको ऑलरेडी 13 सीट मिला है ये पहली दफा इलेक्शन में जो असेंबली इलेक्शन ये लड़े हैं। तो इसको लेके ये भी एक स्ट्रैटेजी यहाँ से सेटअप होगा क्योंकि बीजेपी नहीं चाहेगा कि उसके ऑपोजिशन में कोई रहे, क्योंकि हाल ही में जो बीजेपी का एक फेलिसिटेशन प्रोग्राम हुआ है हाल ही में पिछले हफ्ते, तो उसमें उनके जो स्टेट प्रेसिडेंट राजीव भट्टाचार्य उन्होंने क्लियर बोला कि हम लोगों का अभी कोशिश रहेगा जो 2 लोकसभा सीट है वो मोदी जी के को गिफ्ट देना अगले चुनाव में। तो ये सब मिला के एक सिचुएशन पैदा हो रहा है और बात चलेगा, निगोशिएशन के होगा, तब जाके कुछ फाइनल पता चलेगा कि क्या हो रहा है यहाँ पे।
2 मार्च को नतीजे आए थे त्रिपुरा विधानसभा का और आज हम देख रहे हैं कि ज़्यादा दिन नहीं हुए हैं और केंद्रीय गृह मंत्री ने फ़ोन किया उन्हें और बता दिया कि 27 मार्च तक एक वार्ताकार नियुक्त कर दिया जाएगा। जो सूत्रों के अनुसार जो जानकारी मिल रही है पिनाकी, उसमें सबसे नाम जो है, जो वार्ताकार हैं, ए.के. मिश्रा का नाम सबसे आगे है। ए.के. मिश्रा हम जानते हैं पूर्वोत्तर में काफ़ी समय उन्होंने बिताया है। आर.एन. रवि के बाद Nagaland में वही कमान संभाल रहे हैं। और अगर हम बात करें विश्वास में लेने की, जनजातियों को विश्वास में लेने की, तिपरा मोथा को विश्वास में लेने की, अगर ए.के. मिश्रा की नियुक्ति होती है वार्ताकार के रूप में तो इसे किस रूप से देखा जाएगा अगर केंद्र सरकार के वादे को अगर हम देखें त्रिपुरा की जनता के लिए? तो
ये देखिए, ए.के. मिश्रा का नाम हमारे पास भी पहले से यही था आर.एन. रवि के बाद, क्योंकि Nagaland में जो बात हो रहा है तो उस तरह त्रिपुरा में भी ये एक अलग सिचुएशन है Nagaland का, क्योंकि Nagaland का तो चलिए ये फाइट चल रहा है ऑलरेडी, आर्म्स फाइट को उसको ये, पर यहाँ पे जो फाइट है ये बार बार यही डेमोक्रेटिक तरीके से इनका फाइट चल रहा है। इनका डिमांड है ये कि अलग राज्य इस बेसिस पे कि जो एडीसी एरिया है उसको लेके एक अलग राज्य, जिसको बीजेपी ने ऑलरेडी मना कर दिया, पर अभी जो रहेगा वो रहेगा कि जनजाति लोगों के लिए किस तरह से उनका भाषा, कृष्टि, संस्कृति उसको और जो डेवलपमेंट हो उनका, उसको कैसे और एक्सपेडाइट किया जाए। हालांकि एडीसी तो त्रिपुरा में ऑलरेडी है, जो सिक्स शेड्यूल में एडीसी जो बना था, तो इसमें भी इनको खास फायदा नहीं मिल रहा था क्योंकि इनका पूरा डिपेंडेंट था स्टेट गवर्नमेंट के ऊपर, और जब राज्य और एडीसी में अलग पार्टी का सरकार होता है तब इनको बहुत तकलीफ फेस होता है, क्योंकि ये एक फाइट रहता है पर्टिकुलरली स्कीम्स इनको मिले जितना उनके थ्रू जो इम्प्लीमेंट हो। हालांकि अभी जो बात चल रहा है वो और ऑटोनॉमी देने का बात चल रहा है एडीसी को। मान लीजिए जो सेंट्रल स्कीम्स है उसको डायरेक्ट वो केंद्र से मांग के ला सकते हैं और अपने अनुसार उसको एक शेप दे के फिर इसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। ऑलमोस्ट डायरेक्ट फंडिंग का बात चल रहा है। तो ये सब मिला के जो हो रहा है तो इससे जनजाति लोगों को फायदा यही बताया जा रहा है, और इससे प्रद्युत का भी जो डिमांड हो उसको ऑलमोस्ट विन विन सिचुएशन रहेगा, क्योंकि बीजेपी भी अपना जो नॉन ट्राइबल वोट शेयर है उसके ऊपर असर ना पड़े, ये भी उनको दिमाग में रखना पड़ेगा। और प्रद्युत ने जो है मेनली जो जनजाति लोगों के लिए, हालांकि इनका अभी जो कहना है ये सिर्फ जनजाति का पार्टी नहीं, एक रीजनल पार्टी है, तो सब मिला के वो वोट बैंक के ऊपर भी उनको फेस करने का उनको एक जो बात कह सके कि हम ये लाए हैं केंद्र से बात करके, तो ये उनके लिए भी एक पॉलिटिकल चैलेंज रहेगा। तो ये सब मिला के और कुछ ही दिन का बात है, हमें वेट करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि कौन आ रहे हैं इसमें और इससे जनजाति का कैसे डेवलपमेंट है, ये यही सबसे बड़ा मुद्दा रहेगा।